अपने आज पास की ताजा तरीन खबरे सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए डेली न्यूज जार्खन और घंटे के बेल आइकन दबाना ना भूँआ नमस्कार डेली डेल जार्खन में स्वागत है आपका मैं हूँ इम्तियाज अंसारी प्रस्तुत है समाचार भौनातपूर से हमारे संबादादा सतिसकुमार ठाकूर की रिपोर्ट भौनातपूर सेल आर एमडी ने मिराल हया भौनातपूर रेलवे ट्रेक अब पूरी तरह चोरों की गिरफ्त में आ चुकी है उक्त 35 किलोमेटर रेल लाइन की पट्री की चोरी तुरों के दवारा जगा जगा से काट कर बेखौफ तरीके से कबाडी दुकानों में बेचा जा रहा है आजा मामला सुमवार की राद की है जहां बेखौफ चोरों ने रेलवे साइनिंग स्थीत डोलो माइट पत्थर डंपिंग याड से याड के समीब से करीब 100 फीट रेलवे पट्री को उखाडने के बाद गैस कटर मसीन से काट कर ले गए जबकि आये दी चोरो द्वारा सेल की रेलवे पट्री की लगातार चोरी होने की घटना की जनकारी सैल प्रबंधन अस्थानिये प्रशासन को होने के बावजूद चुपी शादे हुए है चोरों के द्वारा लगातार इस तरह की घटना को अंजाम दिये जाने से रेल प्रबंधक एमंग पुलिस प्रशासन के विरुद अस्थानिय युवाओं में आक्रोस ब्यप्त है रेल में पट्री की चोरों के द्वारा काट कर ले जाने से छुब्द अस्थानिय युवाओं सुधिर सोनी प्रजेस कुमार गुपता अंप्रकास आरिया चमन सिंग सुधिर साहु अनोज पास्वान चंदन पास्वान आदी ने बताया कि केंदर सरकार संसद में बजट पासकर मिराल भया भौनातपूर को लेकर चोपन तक रेल परीचालन सुरू करने की पहल करने के में लगी हुई है तो दूसरी वोर रेल सेल प्रबंधन और अस्थानिय प्रशाशन के निस्क्रियता के चलते चोर रात के अंधेरे में रेल्वे पट्री को उखाड कर ले जाने में सफल हो रहे हैं उनने कहा कि सेल प्रबंधन साजिस के तेहत तुलसी दामट डोलोमाइट खदान बंद कर पत्थरों की ढुलाई का काल श्ठप करा चुकी है अब जबकि मेराल से लेकर भौनादपूर होते हुए चोपन तक रेल्वे लाइन पर योजना सुरू करने की केंद्र सरकार अपने बजट में ले चुकी है तो सेल प्रबंधन और अस्थानिय प्रिशाशन चोरों पर नकेल नकस कर उन्हें रेल्वे ट्रेक चोरी करने की खुली छुट दे रखी है अगर यह रेल्वे ट्रेक ही न रहा तो केंद्र सरकार की मिराल भया भौनादपूर से चोपन तक पैसेंजर ट्रेंड चलाने की योजना भौनादपूर बासियों के लिए एक सपना सरीके जैसा होकर रह जाएगा भौनादपूर के अंतरगर यह जो रेल्वे लिए लिए बर्सों से जो लगा हुआ था विचा हुआ था जो सभी लोग का उमीद था कि कहीं न कहीं इससे आने वाला दिन में प्रेसेंजर चलेगी ट्रेंड चलेगी लेकिन इस तरह से चोरो का आतंक देखकर अब लगता है कि यहां से पूरा लिख चोरी हो जाएगा और आने वाला दिन में पहिन कहीं भौनादपूर के जनता के साथ यह जो है बहुत ही गलत हो रहा है और दो किलोमीटर के अंदर भौनादपूर थाना है जो कि दो किलोमीटर यहां से दूरी पर है आख में काला चस्मा लगा कर औ और इस कारे को देखते हुए नजर अंदाज कर रहे हैं इसलिए कि दो किलोमीटर के अंदर पिट्रोलिंग भी हो रहा है हर तरह से नजर भी रखने लेकिन अभी तक किसी भी तरह से कोई करवाई भी नहीं हो रहा है नहीं जाजपड़ताल हो रहा है जबकि कुछ दिन पहले आपका पूरे अखबार में भी इस तरह का निव जाया था जो की पूरे टाउन सीफ तरफ जो है रिलवेली छोरी हुआ है लेकिन यह जो है पूरे गाउं के बीचों बीच बहुनातपूर बस्ती हो गया चपरी हो गया और आवागमन का रस्ता है और बहुनातपूर थाना से म अपना नजर बढ़ाए देखे इसको और ध्यान देकर किसी तरह इसको सुरक्षा करें बचाएं